हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? अगर आप एक TWS purchase करना चाहते हो और आपका बजट है दो हज़ार रुपया, तो डेफिनेटली आप कंफ्यूज तो होंगे कि आपको Oppo Enco Buds purchase करना चाहिए या फिर आपको Dizo Buds Z purchase करना चाहिए, क्योंकि भाई इन दोनों का डिमांड बहुत ज़्यादा है जब से ये लॉन्च हुआ है एंड जब से लॉन्च हुआ उसके बाद से मैं भी इन दोनों को यूज कर रहा हूँ। तो आज के इस वीडियो में डिटेल कंपेरिजन शेयर करेंगे आप लोगों के साथ एंड बताएंगे आपको कि इन दोनों में से सबसे बेस्ट कौन सा है जिसको आप परचेस कर सकते हैं, चाहे कॉल क्वालिटी हो, साउंड क्वालिटी हो, म्यूजिक प्लेबैक टाइम हो, बिल्ड क्वालिटी हो या फिर गेमिंग के मामले में कौन सबसे ज्यादा बेटर है, सब कुछ मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आप भी इन दोनों में कंफ्यूज हो तो वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहिए, आपका सारा कंफ्यूजन इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है बिधान, आप देख रहे हैं B inside. Let's start. So ये है हमारे पास Oppo Enco Buds और ये है Dizo Buds Z। सबसे पहले एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, Dizo Buds Z के बॉक्स के अंदर आपको अलग से एक डेटा केबल मिल जाता है, तो उसको कनेक्ट करके आप इसको चार्ज कर सकते हैं। बट Oppo Enco Buds के बॉक्स के अंदर आपको कोई भी डेटा केबल नहीं मिलता है, तो अगर आपके पास पहले से है तो आप उसको यूज कर सकते हैं या फिर आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। तो चलिए बात करते हैं इन दोनों के डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो भाई यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा डिफरेंसेस देखने को मिल जाएगा। Oppo Enco Buds का जो डिजाइन है वो आपको ईयरबड की तरह मिल जाता है, छोटा सा आपके कान के अंदर सिर्फ रहता है। बट Dizo Buds Z का जो डिजाइन है वो आपको स्टीम डिजाइन का मिल जाता है, आपके कान से थोड़ा सा नीचे के साइड पे भी ये रहता है। तो डिजाइन में आपको यहाँ पर बहुत ज्यादा डिफरेंसेस मिल जाता है। एंड अगर आप केस को देखेंगे तो Oppo Enco Buds का जो केस है वो आपको ग्लॉसी टाइप के फिनिश के साथ मिलता है, जबकि Dizo Buds Z का जो केस है वो आपको यहाँ पर मैट फिनिश जैसा मिल जाता है। एंड केस के लुक्स को भी आप देख सकते हैं, काफी आपको डिफरेंसेस देखने को मिल जाएगा। दोनों में आपको यहाँ पर यूएसबी टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है एंड दोनों में आपको यहाँ पर एक एलईडी इंडिकेटर भी मिल जाता है। बट इस एलईडी लाइट से आप पता नहीं कर सकते कि केस के अंदर कितना बैटरी परसेंटेज बचा हुआ है। जब बहुत लो हो जाता है तब आपको यहाँ पर ये रेड कलर का ब्लिंक करता है, उससे आप बैटरी लो पता कर सकते हैं, बट बीच का नहीं पता कर सकते। जबकि Oppo Enco Buds में ये चीज आप इजीली कर सकते हैं। जब इसके केस के अंदर ईयरबड्स रखा हुआ रहेगा तब ये ईयरबड्स के चार्जिंग को इंडिकेट करता है, जब ईयरबड्स नहीं रखा हुआ रहेगा तब केस के चार्जिंग परसेंटेज को ये इंडिकेट करता है। जब ये ग्रीन कलर का रहेगा उसका मतलब कि फुल है या फिर सफिशिएंट है। येलो कलर में बीच का शो करेगा एंड जब रेड कलर हो जाएगा तो बैटरी लो को यहाँ पर इंडिकेट करता है। तो काफी इजीली आप यहाँ पर समझ सकते हैं। इसके अलावा इसका जो हे मेलोडी ऐप आता है उसके अंदर भी जाके आप केस का कितना परसेंटेज बैटरी बचा वो आप देख सकते हैं। जबकि Dizo Buds Z में जो रियलमी लिंक आपका सपोर्ट मिलता है वहां पर भी केस में कितना बैटरी परसेंटेज बचा हुआ है वो शो नहीं करता है। बट दोनों का जो बिल्ड क्वालिटी है वो आपको यहाँ पर काफी स्ट्रॉन्ग मिल जाता है, तो इस मामले में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बट हाँ, दोनों में आपको यहाँ पर काफी स्क्रैचेस देखने को मिल जाता है। एंड जो लीड का क्वालिटी वो दोनों में आपको यहाँ पर काफी स्ट्रॉन्ग मिल जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जो मैग्नेट का क्वालिटी है वो भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है। बट हाँ, Dizo Buds Z को आप इजीली एक हाथ से ओपन या फिर क्लोज कर सकते हैं। ओप्पो में हल्का सा यहाँ पर प्रॉब्लम होता है एक हाथ से ओपन करने में। इसके बाद अगर बात करूं ईयरबड्स के बारे में, तो जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि डिजाइन में आपको यहाँ पर काफी डिफरेंसेस देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर Dizo Buds Z में जो स्टीम डिजाइन का यूज किया गया वो स्टीम जो है ना वो बहुत लंबा नहीं है, छोटा सा यहाँ पर स्टीम का यूज किया गया।
तो दिखने में इसका लुक्स जो है वो काफी अच्छा लगता है। एंड साथ ही स्टीम में जो यहाँ पर कलर यूज किया गया वो भी दिखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव सा लगता है। लाइट के साथ साथ कलर भी थोड़ा सा यहाँ पर चेंजेस होता है। जबकि Oppo Enco Buds का जो डिजाइन है वो काफी सिंपल यहाँ पर रखा गया है एंड ये भी ग्लॉसी फिनिश डिजाइन के साथ आता है। और जो ईयरबड्स है दोनों का ही भाई बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है। अगर आप कंटिन्यूअसली चार पांच घंटा यूज करते हैं तो आपके कान में कोई भी पेन वगैरह नहीं होगा। मैं बहुत ज्यादा इन दोनों ईयरबड्स को यूज करता हूँ कंटिन्यूअसली लंबे समय तक एंड उसके हिसाब से मैं आपको बता सकता हूँ। साथ ही अगर आप जिम के टाइम पे या फिर रनिंग करते वक्त इन दोनों को यूज करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, आपके कान से एक बार भी ये नहीं गिरेगा। साथ ही जो ईयर टिप्स का यूज किया गया है वो भी बहुत ज्यादा सॉफ्ट है दोनों का, स्पेशली ओप्पो का तो भाई बहुत ज्यादा सॉफ्ट है। तो भाई दोनों ही बेस्ट लेवल का आपको कंफर्ट प्रोवाइड करता है एंड इस मामले में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और साथ ही dizo buds Z में आपको I P x four का रेटिंग मिलता है, तो स्वेट वगैरह से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। एंड Oppo Enco Buds में आपको I P fifty four का रेटिंग मिलता है, तो यहाँ पर रेटिंग जो है वो आपको हल्का सा बेटर मिलता है अगर आप कंपेयर करेंगे dizo buds Z से। सो यहाँ पर दोनों का जो डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी है वो आपको काफी अच्छा मिल जाता है एंड एक स्टीम डिजाइन के साथ आता है एंड दूसरा ईयरबड डिजाइन के साथ आता है। तो अभी ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको किसका डिजाइन ज्यादा बेटर लगा। मैं अगर पर्सनली मेरी बात करूं तो dizo buds Z का जो डिजाइन है वो हल्का सा मुझे यहाँ पर बेटर लगा है, क्योंकि इसका स्टीम का साइज भी काफी छोटा रखा गया है एंड साथ ही स्टीम वाला जो डिजाइन होता है वो दिखने में भी काफी कूल लगता है। तो उसके हिसाब से मुझे हल्का सा यहाँ पर dizo buds Z बेटर लगा है डिजाइन के मामले में, बट दोनों का क्वालिटी आपको यहाँ पर काफी जबरदस्त मिल जाता है, तो इस मामले में आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होगा।
तो गाइस अभी आप ये जो मेरी आवाज सुन रहे हैं, ये रिकॉर्ड हो रहा है वीडियो पर इस माइक से, और जो कॉल है वो रिसीवर एंड में रिकॉर्ड किया है, मैंने दूसरे नंबर पर कॉल कर दिया। तो आप समझ सकते हो कि एक्चुअली जो माइक का क्वालिटी है वो आपको यहाँ पर किस तरह का मिल जाता है, जो नॉइज वगैरह उसको ये कितना अच्छे से कैंसिल कर पाता है। तो चलिए अभी स्विच करते हैं। तो गाइस अभी हमने स्विच कर लिया Oppo Enco Buds में और इसी तरह से कॉल को रिकॉर्ड किया है, मैंने दूसरे नंबर पर कॉल किया है और रिसीवर एंड में ही कॉल को रिकॉर्ड किया है। तो यहाँ पर आप बेटर तरीके से समझ सकते हैं कि एक्चुअली जो माइक का क्वालिटी है वो आपको कितना बेटर मिल रहा है, कौन सबसे ज्यादा अच्छे से कैंसिल कर पाता है नॉइज को। I hope कि इस से आप क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर बात करूं इंडोर कॉलिंग के बारे में तो अभी आप नीचे मेरी आवाज सुनते हैं रिकॉर्ड हो रहा है dizo buds Z के इस माइक से और सेम तरह से इस कॉल को रिकॉर्ड किया है, रिसीवर एंड में ही कॉल को रिकॉर्ड किया है। तो एक्चुअली यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह का आपको इंडोर कॉल क्वालिटी मिल सकता है। एंड चलिए फिर से स्विच करते हैं। और अभी आप जो सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है Oppo Enco Buds के इस माइक से। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि एक्चुअली माइक क्वालिटी आपको किसका ज्यादा बेटर मिल रहा है और आपको किसका ज्यादा बेटर लगा वो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।
सो, यहाँ पर आपने दोनों का ही कॉल क्वालिटी को देखा, मैंने इंडोर में भी आपको कॉलिंग दिखाया, आउटडोर में जाके भी दिखाया, ताकि आपको एग्जैक्टली कॉल क्वालिटी कैसा है वो पता चले। और इन दोनों को यूज करके मैंने बहुत ज्यादा कॉल वगैरह अटेंड किया हुआ है, क्योंकि भाई लास्ट करीब छह महीने से मैं इन दोनों को यूज कर रहा हूँ। तो जो कॉल क्वालिटी वो आपको दोनों का ही काफी अच्छा मिल जाता है। अगर आप इंडोर कॉलिंग करते हैं तो आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आउटडोर में भी जो नॉइज है उसको काफी अच्छे से दोनों ही कैंसिल कर देता है। एंड हल्का सा मुझे Oppo Enco Buds का जो कॉल क्वालिटी या फिर जो माइक का क्वालिटी है वो थोड़ा सा बेटर लगा है। बट अगर आप मुझे पूछेंगे कि बेस्ट कौन सा रहेगा कॉलिंग के लिए, तो मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक नेक बैंड की तरफ देख सकते हैं अगर आप सिर्फ कॉलिंग के लिए ही परचेस करना चाहते हैं, क्योंकि भाई नेक बैंड का कॉल क्वालिटी काफी अच्छा होता है अगर कंपेयर करेंगे उसी रेंज में एक TWS के साथ। बट अगर आप TWS ही परचेस करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूंगा कि आप Oppo Enco Buds की तरफ जा सकते हैं। हल्का सा यहाँ पर जो कॉल क्वालिटी वो आपको बेटर मिल जाएगा अगर आप कंपेयर करेंगे Dizo Buds Z के साथ। और अगर बात करूं इन दोनों के म्यूजिक प्लेबैक टाइम के बारे में तो Dizo Buds Z के केस के अंदर आपको 380 mAh के एक बैटरी को यूज किया गया, जबकि Oppo Enco Buds के अंदर आपको 400 mAh का बैटरी मिल जाता है। एंड इसके ईयरबड के अंदर सेपरेटली 40 mAh करके बैटरी का यूज किया गया, इसका एग्जैक्टली मुझे नहीं पता है। एंड जो म्यूजिक प्लेबैक टाइम है वो Dizo में आपको कंटिन्यूअसली अगर आप यूज करेंगे 60-70% वॉल्यूम में तो आपको चार घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा सिंगल चार्ज में। एंड केस मिला के आप इसको 16 घंटा यूज कर सकते हैं, यानी कि केस के अंदर आप इसको तीन बार फुल चार्ज कर सकते हैं। जबकि Oppo Enco Buds में आपको यहाँ पर काफी जबरदस्त मिल जाता है। मैं जब इसको कंटिन्यूअसली 100% साउंड में चला के छोड़ दिया था तो यहाँ पर मुझे छह घंटे से ऊपर बैटरी बैकअप मिला था। एंड अगर आप 60-70% वॉल्यूम में सुनते हैं तो करीब आपको साढ़े छह सात घंटे का आपको यहाँ पर बैटरी बैकअप मिल जाता है एक सिंगल चार्ज में। एंड केस के अंदर आप इसको तीन बार फुल चार्ज कर सकते हैं, तो कुल मिला के आप करीब चौबीस घंटा यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो बैटरी बैकअप के मामले में डेफिनेटली Oppo Enco Buds आपको यहाँ पर बेटर रिजल्ट प्रोवाइड करता है, क्योंकि कंटिन्यूअसली छह घंटा भाई काफी ज्यादा होता है अगर आप एक TWS के हिसाब से देखेंगे। और साथ ही अगर बात करूं चार्जिंग टाइम के बारे में तो दोनों के ही केस को फुल चार्ज होने के लिए करीब दो घंटे के आसपास समय लगता है और सेपरेटली जो ईयरबड्स है उसको फुल चार्ज होने के लिए करीब एक घंटा तीस मिनट का समय लगता है इन दोनों में ही। और दोस्तों अगर आप कनेक्टिविटी को देखेंगे तो Dizo Buds Z में आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट मिलता है, जबकि Oppo Enco Buds में आपको ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिलता है। एंड ये एक पहला प्रोडक्ट है जिसको मैंने ब्लूटूथ 5.2 के साथ यूज किया था। एंड भाई जो कनेक्टिविटी है वो आपको नेक्स्ट लेवल का यहाँ पर आपको मिल जाता है, चाहे बीच में चार पांच दीवारें भी क्यों ना रहे उसके बाद भी ये बहुत अच्छे से ये कनेक्टेड रहता है। भाई कोई भी प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर फेस करना नहीं पड़ा है, नेक्स्ट लेवल का आपको यहाँ पर कनेक्टिविटी मिल जाता है। एंड साथ ही बहुत ही फास्ट आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट होता है, जैसे आप इसको ओपन करेंगे कनेक्ट हो जाता है एंड जैसे आप लीड को बंद कर देते हैं तो उसके बाद बहुत जल्दी ये डिस्कनेक्ट हो जाता है। इसका कनेक्टिविटी भी काफी अच्छा है, दस मीटर डिस्टेंस के अंदर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, चाहे बीच में एक दो दीवारें ही क्यों ना रहे। बट हाँ डेफिनेटली जो कनेक्टिविटी वो आपको Oppo Enco Buds का बेटर मिलता है। और साथ ही दोनों में आपको ऐप का सपोर्ट मिल जाता है। Dizo Buds Z को आप Realme link ऐप से कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं। जो सारा टच फंक्शन है अगर आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो उसमें जाकर चेंज कर सकते हैं, इक्वलाइजर सेट वगैरह कर सकते हैं। एंड Oppo Enco Buds को भी आप Oppo का जो हे मेलोडी ऐप आता है उसमें कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं। वहां पे जाके आप गेम मोड को ऑन कर सकते हैं या फिर जो बटन फंक्शन वगैरह है उसको भी आप वहां से जाके चेंज कर सकते हैं। और साथ ही अगर बात करूं टच कंट्रोल के बारे में तो भाई Oppo Enco Buds में आपको यहाँ पर वॉल्यूम कंट्रोल करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। एंड ये एक काफी जबरदस्त चीज है भाई, आपको मोबाइल को पॉकेट से निकालने का जरूरत नहीं होगा, आप डायरेक्टली ईयरबड से ही वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप राइट ईयरबड में टैप करेंगे तो आप वॉल्यूम को अप कर सकते हैं, लेफ्ट ईयरबड में टैप करेंगे तो आप वॉल्यूम को डाउन कर सकते हैं। एंड ये एक बहुत ही जबरदस्त फीचर है अगर आप कंपेयर करेंगे किसी भी अदर TWS के साथ इस प्राइस रेंज के अंदर। साथ ही जब भी आप ईयरबड्स में टच करते हैं ना तो आपको हल्का सा एक बीप जैसा साउंड भी सुनाई देता है, तो आपको एग्जैक्टली पता चल जाता है कि आप सही जगह पर टच किए हैं या फिर नहीं। एंड बाकी सारा चीज आप इसमें भी कर सकते हैं जो हमें सभी ईयरफोन में नॉर्मली देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों फाइनली बात करते हैं इन दोनों के साउंड क्वालिटी के बारे में जो हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Oppo Enco Buds में 8 mm के ड्राइवर को यूज किया गया, जबकि Dizo Buds Z में आपको 10 mm के एक बेस बूस्टर ड्राइवर का यूज किया गया है। तो इसका मतलब क्या Oppo का साउंड क्वालिटी खराब है? बताऊंगा आपको सब कुछ, बट उससे पहले चलिए एक लाउडनेस टेस्ट देख लेते हैं।
का मालिक कैसे एक दिल था वो भी तुमने खुशियों की बारिश अब सिफारिश।
डन मम्मी पापा को बुलाना है जल्दी से मेरे साथ। माउंट मेरी के आसपास एक छोटा सा पेंट हाउस ताकि नाश्ते से पहले ही वो कर ले पूजा पाठ। मुझे अभी जाके बापूजी ने कहा है शाबाश।
सो, यहाँ पर आपने देखा कि जो लाउडनेस है वो दोनों में आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है। अगर आप आउटडोर में जाकर यूज करते हैं तो आपको कोई भी यहाँ पर दिक्कत नहीं होगा। बट हाँ, dizo buds z का जो लाउडनेस है वो आपको हल्का सा यहाँ पर ज्यादा मिल जाता है। बट अगर बात करूँ साउंड क्वालिटी के बारे में तो भाई ड्राइवर साइज ही सब कुछ नहीं होता है, डिपेंड करते हैं ऑप्टिमाइजेशन पे। एंड ओप्पो का जो ऑप्टिमाइजेशन है भाई बहुत ही ज्यादा जबरदस्त होता है। ओप्पो का मोबाइल मुझे उतना अच्छा नहीं लगता, बट ओप्पो का जितना भी म्यूजिक का डिवाइस है मुझे बहुत ही जबरदस्त लगता है। एंड जो ऑप्टिमाइजेशन है वो भाई आपको नेक्स्ट लेवल का यहाँ पर आपको मिल जाता है। स्पेशली अगर आप एक म्यूजिक लवर है, आप अगर म्यूजिक के लिए एक ईयरफोन परचेस करना चाहते हैं तो Oppo Enco buds से बेटर साउंड क्वालिटी आपको इस प्राइस रेंज के अंदर कोई भी प्रोवाइड नहीं कर सकता। जो ट्रबल का पार्ट है ना वो आपको Oppo Enco buds में सुनने में बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही क्लियर आपको यहाँ पर साउंड देखने को मिलता है। साथ ही जो वोकल्स है वो भी सुनने में बहुत अच्छा लगता है, इसमें भी वोकल्स आपको काफी क्लियर देखने को मिलता है। साथ ही जो बेस है वो भी आपको यहाँ पर हल्का सा पंची मिल जाता है। एंड रियलमी लिंक ऐप के अंदर आपको तीन अलग अलग मोड मिल जाता है, अगर आप उसके हिसाब से चेंज करना चाहते हो तो वो भी आप चेंज करके यूज कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे उसके हिसाब से। बट हाँ, क्योंकि ये कंपेरिजन वीडियो है तो उसके हिसाब से Oppo Enco buds का जो साउंड क्वालिटी है वो आपको हल्का सा बेटर मिलता है अगर आप इसके साथ कंपेयर करेंगे। वैसे दोनों का ही साउंड क्वालिटी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है, अगर आप दोनों में से किसी को भी परचेस करते हैं तो आपको कोई भी रिग्रेट फील नहीं होगा, दोनों का ही साउंड क्वालिटी आपको काफी जबरदस्त मिल जाता है। और इन दोनों में आपको कोई भी ऑडियो वीडियो सिंक्रोनाइजिंग का इश्यूज देखने को नहीं मिलता है। मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस वगैरह देखा हुआ इन दोनों को यूज करके, तो इस मामले में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और दोस्तों अगर आप गेमिंग के लिए इन दोनों को परचेस करना चाहते हैं तो Oppo Enco buds में आपको 80 मिली सेकंड का लो लेटेंसी मोड का सपोर्ट मिल जाता है, जबकि dizo buds Z में आपको 88 मिली सेकंड का लो लेटेंसी मोड मिल जाता है। एंड Oppo Enco buds में अगर आप किसी भी ईयरबड में ट्रिपल टैप करेंगे तो आप गेम मोड को ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं, जबकि Dizo earbuds Z में अगर आप लॉन्ग टच करके रखेंगे दोनों ईयरबड में एक साथ में तो आप गेम मोड को ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए एक छोटा सा गेमिंग टेस्ट यहाँ पर देख लेते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि जो लैटेंसी वो आपको यहाँ पर बहुत ही कम देखने को मिलता है, ना के बराबर मैं इसको कहूंगा। मैंने बहुत सारा TWS को देखा हुआ है जहां पर 65 मिली सेकंड का लैटेंसी तो बताया जाता है, बट एक्चुअली जब आप टेस्ट करते हैं तो यहाँ पर काफी लैटेंसी मिल जाता है। बट यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अगर आप एक कैजुअल गेमर है या फिर आप प्रो गेमर है तो आप इन दोनों में से किसी के साथ भी जा सकते हैं, दोनों में आपको काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा। मैंने इन दोनों का यूज करके बहुत ज्यादा बीजीएमआई वगैरह खेला हुआ है, उसके हिसाब से मैं आपको बता सकता हूँ। स्पेशली ओप्पो का जो गेम मोड है वो भाई बहुत ही कम लैटेंसी के साथ आता है एंड आपको फील ही नहीं होगा कि भाई कोई लैटेंसी आपको यहाँ पर मिल रहा है, तो आप बहुत अच्छे से गेम वगैरह खेल सकते हैं।
अगर आप इसको गेमिंग के लिए परचेस करना चाहते हैं। Oppo Enco buds आपको दो अलग अलग कलर ऑप्शन में मिल जाता है एंड dizo buds Z आपको तीन अलग अलग कलर ऑप्शन में मिल जाता है। तो सभी कलर का बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जो भी कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और दोनों का जो प्राइस है वो दो तीन सौ रुपए इधर उधर होता रहता है, तो जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा कि अभी किस प्राइस में अवेलेबल है। एक और चीज, dizo buds Z में आपको सिर्फ एसबीसी कोडेक का ही सपोर्ट मिलता है, जबकि Oppo Enco buds में आपको एसबीसी के साथ साथ एसी कोडेक का भी सपोर्ट मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिल जाता है, तो अगर आपका फोन सपोर्ट है तो उसके हिसाब से आप डॉल्बी एटमॉस को भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर फाइनली बात करो आपको dizo buds Z purchase करना चाहिए या फिर आपको Oppo Enco buds purchase करना चाहिए, तो पूरा वीडियो का अगर आपने देख लिया तो I hope कि अभी तक आप क्लियर हो गए होंगे कि आपके लिए सबसे बेस्ट कौन सा होगा एंड कौन सा आपको परचेस करना चाहिए। बट अगर मैं आपको और भी थोड़ा हेल्प करने की कोशिश करूं तो भाई अगर आप देखेंगे तो हर मामले में Oppo Enco buds का क्वालिटी जो है आपको थोड़ा सा बेटर मिल जाता है, चाहे आप साउंड क्वालिटी को देखेंगे, कॉल क्वालिटी को देखेंगे, गेमिंग को देखेंगे, बैटरी बैकअप को देखेंगे, या फिर अगर आप टच कंट्रोल को देखेंगे तो यहाँ पर आप साउंड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से भाई Oppo Enco buds आपको ज्यादा better value for money provide करते हैं अगर आप कंपेयर करेंगे dizo buds Z के साथ। बट dizo buds Z का जो लुक्स है वो भी दिखने में काफी जबरदस्त लगता है एंड साथ ही जो बिल्ड क्वालिटी है, जो केस का बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे ज्यादा बेटर लगा है अगर आप कंपेयर करेंगे Oppo Enco buds के साथ। तो भाई दोनों ही बहुत ही जबरदस्त प्रोडक्ट है एंड दोनों का ही जो प्राइस है वो अठारह सौ रुपए है। तो अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा ज्यादा बेटर लगा है। मेरे हिसाब से भाई डेफिनेटली Oppo Enco buds यहाँ पर विनर है एंड इसका जो साउंड क्वालिटी है भाई इसको अंडर टू थाउजेंड रुपीज में कोई भी ईयरफोन आज के दिन पे अवेलेबल नहीं है जो इसके साउंड को बीट कर सकता है। इवन अगर आप पच्चीस सौ रुपए तक भी देखेंगे ना तो इसके साउंड क्वालिटी को बीट करना डिफिकल्ट है। बट इसका मतलब ये नहीं कि इसका क्वालिटी बहुत ही खराब है एंड इसको मैं आपको एकदम भी परचेस करने के लिए मना करूँ। जब भी मुझे कोई पूछता है कि भाई best TWS बताओ अंडर टू थाउजेंड रुपीज में, तो हमेशा मैं इसका नाम लेता हूँ एंड नेक्स्ट पोजीशन में मैं इसका नाम लेता हूँ। तो मेरे हिसाब से ये नंबर दो में आता है एंड ये नंबर वन पे आता है। तो अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन दोनों में से कौन सा परचेस करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पर सारा चीज क्लियर कर दिया है एंड जो भी आप परचेस करना चाहते हैं बेस्ट बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल बस आज के लिए इतना ही था। I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा एंड आप डिसाइड कर पाए होंगे कि इनमें से कौन सा आपको परचेस करना चाहिए। तो अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिला है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही अगर आप चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।